हमारे साथ हैं dalljiet kaur, जिन्होंने अपने एक पोस्ट के जरिए हर किसी को कर दिया था हैरान। दलजीत, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you, thank you.
सबसे पहले आपके एक पोस्ट ने बहुतों को बहुत खुश कर दिया था। सबसे पहले आप क्या कहना चाहेंगी, आपने ये सोचा था कि हम इसी तरह से सबको बताएंगे?
हाँ, एक्चुअली इतना थॉट लगाया नहीं, इतना कैलकुलेट किया नहीं। आ, ये ज़रूर था कि शादी के जितने क्लोज न्यूज़ बताएं, बहुत ज़्यादा you know वो नहीं था, लेकिन फिर एक्साइटमेंट भी थी कि बता देते हैं, बता देते हैं। और uh, हमारा डिसीजन भी शादी का भी ये हो गया, जेडन का स्कूल शुरू हो रहा है, हम लिटरली दो दिन पहले जा रहे हैं जेडन के स्कूल से, तो फिर लगा कि यार बता ही देते हैं, you know, तो वो इतना कैलकुलेटेड थॉट तो नहीं था, बट uh, हाँ, मतलब उस दिन बड़े एक्साइटेडली ऐसे बिल्कुल बाबा जी का नाम लेके I posted it, I said let everybody know, and इतने ब्लेसिंग्स, इतने wishes you know are coming my way, our way, it just feels very nice.
Dalljiet, ये ना ये बहुत बड़ा डिसीजन है, मतलब इतना आसान भी नहीं जितना लोगों को लगता होगा। अ, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, मतलब ये डिसीजन लेने में आपको समय लगा?
बिल्कुल सात साल लग गए। <laughs> समय बहुत लगा। अ, एक वक्त ऐसा भी आया जहाँ मम्मी पापा को लगा कि शायद ये नहीं प्रिपेयर हो पाएगी, शायद ये डिसीजन लेने के लिए इसकी हिम्मत नहीं होगी, और I think somewhere my parents had lost the hope कि ये शायद नहीं करेगी, you know, और they were very happy that I took the decision, और uh, हाँ, मतलब कर लिया, मगर बहुत छः सात साल लग गए।
और ये डिसीजन लेने में सबसे बड़ा सवाल ये है कि आपको, अ, बच्चे को भी देखना था, है ना, और आप जिनके साथ जा रही हैं उनके भी बच्चे हैं, तो ये भी एक बड़ा डिसीजन था, कैसे आप अपने आप को कनेक्ट कर पाएंगी और आपका बेटा उनके साथ कैसे कनेक्ट पाएगा, ये सब कैसे हुआ और, अ, उनका क्या रिएक्शन था जब इस सब बातों पर, अ, उन आप दोनों की बात हुई?
I think डर जैसा आपने कहा वो ऑब्वियसली बहुत मेजर वो डिसीजन हमारा इर्द गिर्द बच्चों के ही था, है, और I think centre stage जैसे ही आप, आप ज़रूर इस चीज़ से मानेंगे और जितने भी पेरेंट्स मुझे देख रहे हैं वो इस चीज़ से मानेंगे कि जब आप एक माँ या बाप बनते हैं तो आपकी पूरी ज़िंदगी आपके बच्चों के इर्द गिर्द होती है। तो डिसीजन डेफिनेटली जेडन, आरियाना, आनिका जो हमारे तीनों बच्चे हैं उन्हीं के इर्द गिर्द घूमता है। और uh, उसका ये मैं नहीं कहूँगी कि सिर्फ वो कारण है, मैं निक को पसंद करती हूँ, निक मुझे पसंद करते हैं, उन्हें लगता है कि हाँ ये हम आ, मतलब हम अच्छे कपल हैं, एक दूसरे को समझते हैं। As a couple also I think we are in a good space, but as parents definitely responsibility so much more, तो इतना आसान नहीं होता पेरेंट्स का डिसीजन लेना।
अ, जहाँ तक हमें पता है कि आप दोनों किसी फ्रेंड्स के यहाँ मिली थी, बट हम जानना चाहेंगे कैसे हुई थी ये प्यार की शुरुआत?
<laughs> आई थिंक मुलाकात हुई, uh, फिर बातें हुई, फिर समझ में आया कि वो एज अ पेरेंट बहुत डेडिकेटेड हैं, मैं एज अ मदर बहुत डेडिकेटेड हूँ, और एज पेरेंट्स कहीं ना कहीं ये श्योरिटी हुई कि यार बच्चों के साथ तो हम मतलब कभी गलत नहीं करेंगे। पहले वो श्योरिटी हुई, you know, एक सेफ्टी होती है बच्चों की, एक वो डर भी होता है कि यार आज मैं जो भी डिसीजन लूँ, जेडन मेरे साथ है, उसको नहीं पता कि मैं सही ले रही हूँ कि गलत, उसको मैं दिख रही हूँ, उसको मालूम है कि यार मम्मी मेरे लिए गलत नहीं करेंगी, और वो ह-, मेरे कंधों पे बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और वही सेम चीज़ Nikhil के ऊपर भी लागू होती है। उनकी दो बच्चियाँ हैं, अगर मेरा इंटेंशन या इरादा गलत हुआ तो उनकी बच्चियों की ज़िंदगी पे भी असर करेगा, सीधा सीधा उनकी पूरी ज़िंदगी आगे है। तो ये, अ, एज पेरेंट्स, अ, हम दोनों का वो डर या क्या बोलो, एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी और है।
रिस्पॉन्सिबिलिटी,
हम जब मिले तो एज पेरेंट्स हमें समझ में आया कि हम मतलब एक अच्छे पेरेंट्स हैं। फिर as people also obviously we are attracted to each other, हम बातें करते हैं, घंटों घंटों बातें करते हैं, तो वो एक क्रेविंग आई थिंक वो भी करते हैं, मैं भी करती हूँ। तो इस वक्त, अ, फिर, फिर हमने रियलाइज़ किया पेरेंट्स भी मिले, बच्चे मिले, तो हर परमुटेशन कॉम्बिनेशन हर एंगल से three D four D two D सब मिला के समझा कि शायद ये सही है, और फिर, अ, बस एक डिसीजन लेने की हिम्मत की। तो
ये बड़ा डिसीजन चूँकि सिर्फ शादी तक ही नहीं है, बच्चों की भी ज़िंदगी है, प्लस आप इंडिया भी छोड़ के जा रही हैं। ये बहुत बड़ा, मतलब ये डिसीजन लेना काफ़ी मुश्किल भरा है, क्योंकि अपना घर छोड़ कर जाना ये बहुत ज़्यादा सबके बस की बात नहीं।
अ, पहले मैं सोचती थी कि मैं मुंबई नहीं छोड़ूँगी। मैं पहले जब शुरू शुरू में दो तीन साल पहले जब देखना प्रॉपरली शुरू किया, मम्मी के सो एंड सो ने किसी को रिकम-, किसी ने मुझे रिकमेंड किया, या मेरे मामा जी या मेरे चाचा जी, फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि पहले तो मुंबई मुझे नहीं छोड़ना था कि नहीं बाबा मेरा कंफर्ट है, मेरे एक्चुअली बीस सालों से मैं रह रही हूँ, तो मेरे दोस्त यहाँ हैं, मेरा परिवार यहाँ है, मेरा काम यहाँ है, तो मैंने कहा नहीं। फिर कुछ साल बीते, फिर मैंने कहा नहीं शायद अपने आप को, अ, मैं शायद कुछ कम लोगों से जोड़, जुड़ पा रही हूँ या देख पा रही हूँ, क्योंकि हम लिमिट कर लेते हैं अपने आप को। फिर मैंने कहा नहीं आजू बाजू पूना ढाई घंटा चलेगा टिक, तो ऐसे शुरू किया। फिर मैंने कहा ऐसे नहीं हो पाएगा। फिर आया कोविड। आई थिंक कोविड ने हर चीज़ बदली।
Yeah.
कोविड से एक तो ये रियलाइज़ हुआ कि जितना वीडियो कॉल, अच्छा वैसे तो डैड मॉम मेरे साथ ही रहते हैं, लेकिन उस दौरान कोइंसिडेंटली वो हमारे साथ नहीं थे, बैंगलोर में थे, फिर वहीं लॉकडाउन हो गया उनका। जितना मैंने लॉकडाउन के टाइम पे शायद वीडियो कॉल मेरी बहनों को, मेरे मामा जी के बेटों को या मेरे दूर दराज की फैमिली के कोई फ्रेंड को किया होगा, वो मैंने शायद अपनी ज़िंदगी में पहले नहीं किया, शायद अभी भी नहीं कर रही।
तब रियलाइज़ हुआ कि फैमिली कितनी इम्पोर्टेंट है, कोई भरोसा नहीं है लाइफ का, और ये सब चीज़ें धरी की धरी रह जाती हैं। शायद कोविड एक ऐसा टर्निंग पॉइंट था मेरे लाइफ में जहाँ पे मैंने रियलाइज़ किया कि एक अच्छे इंसान को ढूंढना ज़रूरी है, चाहे वो कहीं भी हो। और वो मैंने जैसे ही बोलना शुरू किया, लाउडली मैनिफेस्ट किया शायद, और एक ट्रिप के लिए मैं ऐसे ही गई और दुबई मुलाकात हुई, और फिर मैंने अपने आप को इस चीज़ के लिए प्रिपेयर किया कि काम तो मैं करूँगी, है ना, अब हम बच्चे तो है नहीं कि पाँच पाँच घंटे के रास्ते में हूँ मैं, तो ये तो है नहीं कि अरे मैं नहीं आ सकती या मुझे परमिशन लेनी है, वैसा वाला लॉजिक है नहीं।
या
फैमिली प्रियोरिटी है, लेकिन मैं काम करने आया करूँगी, आऊँगी जाऊँगी। तो फिर बचा क्या, परिवार। और मेरे मम्मी पापा अब जिस उम्र में हैं वो यही प्रे करते हैं कि बच्ची सेटल हो जाए, जेडन एक परिवार देखे, एक you know एक, एक जो एक होता है साथ में रहने वाला परिवार अलग होता है, वो जेडन ने कभी देखा नहीं। तो आ, हाँ, तो फिर उस हिसाब से मुझे लगता है सही डिसीजन ही होगा।
और चूँकि बच्चों की बात है तो आ, मतलब जेडन ने और उनकी बेटियों ने ज़ाहिर तौर से आपने बात किया होगा, कुछ बात है उनकी क्या बात, उनकी दिल में क्या बात थी, उन्होंने आपसे शेयर किया होगा कुछ?
मुझे लगता है अ, उनके लिए जैसा मैंने कहा, अगर मेरा इंटेंशन वहाँ जाके कुछ गलत करने का है, या मैं एक किसी भी किसी भी आप उसको मैं पर्टिकुलर में नहीं डाल पाऊँगी, या मेरा कुछ, चाहे वो नेचर हो, चाहे इंटेंशन हो, चाहे वो कुछ करने का तरीका अगर गलत है, तो सीधा सीधा बच्चों पे असर होगा उनके, क्योंकि उनके उनकी बड़ी बेरी बेटी तेरह साल की है, उनकी पूरी ज़िंदगी आगे पड़ी है। अगर मैंने कुछ गलत कि चलो इरादे से कब कुछ किया तो मेरी भी पूरी ज़िंदगी जो अभी आधे रास्ते जी ली, अभी कितनी बची है भगवान जानता है, वो मैं ख़राब करूँगी, मेरे बच्चे की ज़िंदगी ख़राब करूँगी।
या
तो वो मुझे लगता है कि उनको भी यही फियर्स थे कि मतलब कि ये कैसी है क्या है। जब टाइम स्पेंड किया उनको लगा ये बड़ी सीधी सादी है, कोई मतलब लेना ना देना वाला है, और मेरा परिवार वैसे ही बहुत सीधा साधा है। तो वही मैंने उनमें भी नोट किया, उनके मम्मी पापा के साथ मुझे रियलाइज़ हुआ कि बहुत ही सिंपल लोग हैं, उनको भी ये लगता है कि बच्चे खुश रहें, उसके ऊपर उनकी लिटरली कोई वो है ही नहीं थॉट। तो जब सबका इंटेंशन ही उतना है तो फिर आई थिंक फिर डर धीरे धीरे कम होता गया।
कहते हैं ना जोड़ियाँ ऊपर से बनकर आती हैं, शायद यही वजह कि आपका और उनका कनेक्शन ऐसा ही हो रहा है। बट ये दुनिया जानना चाहती है कि कितने रोमांटिक हैं और किस वे में सब कुछ हुआ, वो भी थोड़ा बताइए।
Uh, हाँ, रोमांटिक तो बहुत है, थैंक गॉड। आई थिंक बहुत uh, इन्होंने क्या किया, इन्होंने रिंग ले ली थी, इन्होंने अपना इरादा बना लिया था, मुझे नहीं पता था। हम मेरे दिमाग में ये था कि हम अभी भी पहचान रहे हैं, uh, चाहे वो you know बच्चों को मिलाना हो, पेरेंट्स को मिलाना हो, मुझे उनके पेरेंट्स से मिलना हो, उनको सारा प्रोसेस चल रहा था मेरा।
पूरा प्रोसेस चलो
तो, तो तब तक वो रिंग ले चुके थे,
डिसाइड हो चुका था,
डिसाइड हो चुका था। तो वो क्या करते थे, जहाँ भी मैं जाती थी उन मेरे पीछे एक रिंग ऐसे खोल के फिर बंद कर देते थे, वीडियो बनाते थे।
हाँ।
तो ऐसे वो करते रहे कहीं जगह, मैं चल रही हूँ तो, मैं सो रही हूँ तो बिल्कुल यहाँ पे रिंग है, मुझे नहीं पता है, मैंने अभी देखा।
तो बड़े क्यूट तरीके से उन्होंने, नहीं नहीं मुझे नहीं, ये वीडियो बन रहा था, मैं जहाँ जहाँ जा रही हूँ तो मेरे पीछे एक मे-, मेरी रिंग घूम रही थी मेरे साथ, कहाँ Nepal, कहाँ जयपुर, कहाँ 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 जहाँ गए।
अच्छा, ये आपको पता नहीं था, ये वीडियो बन रहा था।
अ, और फिर इवेंचुअली हम Nepal गए न्यू ईयर्स पे और तीन तारीख को, और मुझे उन्होंने बोला कि चार बजे ये म्यूज़ियम नहीं ऐसा खुलेगा, वहाँ जाएंगे। और जेडन को बड़ा शौक है, तो हमने कहा चलो, तो वहाँ गए। तो बड़े ही प्राचीन मंदिर, और मुझे तो वैसे ही इन चीज़ों में बड़ा इंटरेस्ट है कि यार यहाँ पे, और वहाँ अर्थक्वेक आया था शायद, तो टूट गया था, बड़ा संभाल के रखा हुआ है वो, और बहुत खूबसूरत जगह है Nepal.
या
तो वहाँ पे मैं अपने उसमें गुम हो गई कि अरे वाह ये ऐसा है, ये ऐसा है, ये दो सौ साल पुराना है। और वहाँ मैंने देखा बहुत सारे टूरिस्ट हैं और बहुत सारे कैमराज हैं, और मैंने कहा यार ये बहुत फेमस होगा, शायद मुझे नहीं पता होगा, you know obviously आप दुनिया जब भी आप दूसरे किसी देश में, मुझे थोड़ा ना पता था।
आपको पता नहीं था आपके लिए
तो मैं वहाँ से गई और एक मुझे डाउट ज़रूर हुआ कि बहुत वियर्ड है, एक बड़ी अजीब चीज़ मैंने देखी, एक कुआँ था जिसका लेना ना देना, एक कुआँ था छोटा सा, तो एक बंदा कुछ तो कैप्चर कर रहा था और सडनली उन्होंने मुझे देखा आते हुए, तो वो कुएं के अंदर <laughs> कैमरा लगा के देखने लगे। और मैं जेडन के साथ वहाँ गई, मैंने कहा यहाँ क्या है, फिर मैंने उनको देखा, मैंने कहा ये तो कुछ ज़्यादा ही एंथुजियास्टिक, कुछ ज़्यादा ही टूरिस्ट लोग देख रहे कुआं।
कुछ तो है।
तो मैंने फिर वहाँ से निकल गई। फिर हम जब वापस जाने के ओर तैयार हुए जाना, तो जहाँ से हम आए थे वहाँ एक बेंच था, और जब तक हम आए वहाँ मैंने देखा कि वहाँ फूल ही फूल थे, और मुझे दिख गया कि वहाँ पे हार्ट बना हुआ है। मैंने कहा यहाँ कुछ होने वाला है, देखा तो निक गायब हो चुके थे तब तक। तो वो आगे से आए, you know जैसे नीज पे जाके जो होता है वो प्रोसीजर पूरा, मतलब बड़े ही प्यार से फुल स्टाइल में, वो स्टाइल तो बहुत स्टाइल मारू तो है।
ओ बॉलीवुड स्टाइल,
फिर उन्होंने ऐसे रिंग निकाल के will you marry मी और वो सब हुआ, और एंगेजमेंट हुई हमारी, हमारे बच्चे वहीं थे। और फिर समझ में आया मुझे कि वो टूरिस्ट जो बंदा <laughs> कुएं की पता नहीं क्या <laughs> वीडियो बना रहा था, वो एक्चुअली मुझे कैप्चर कर रहे थे।
वो आपके
और जितने कैमरा वहाँ पे आठ दस कैमरा थे, जो सारे कैमरा मुझे ही कैप्चर कर रहे थे, और उनके कुछ असिस्टेंट्स थे, तो पंद्रह बीस लोग। तो वो बड़ा प्यारा सा मोमेंट था, सब लोगों ने क्लैप किया और आ, मुझे मतलब समझ में आया कि हाँ ये इरादा हम बहुत सीरियसली ले रहे हैं, और बच्चे बड़े खुश थे, बच्चों ने भी क्लैप व्लैप किया, तो it was really beautiful.
और तब आपने वो वीडियो देखा जब आपके पीछे पीछे रिंग।
फिर उन्होंने मुझे ऐसे ही कहीं बैठे थे तो उन्होंने बोला मैं दिखाऊं मैं क्या कर रहा था, ऐसे दिखाओ दिखाओ। एक, एक तो उनको हिंदी आती नहीं तो बड़े क्यूट एक्सेंट में बात करते हैं। फिर उन्होंने मुझे दिखाया, मैंने और मैं देख रही हूँ कि कई बार तो मैं ऐसे सो रही हूँ तो यहाँ पे रिंग है, मैंने कहा आँख खोल लेती तो बड़े कॉन्फिडेंट, बट एक्चुअली नहीं पता था। और बहुत टाइम से वो रिंग मेरे पीछे पीछे एक महीने से घूम रही थी। तो मैंने कहा अच्छा चलो ये पता चल गया इनके इरादे बहुत पहले से थे, and it was really beautiful.
चलिए अब, ये सब तो हो चुका है, शादी भी बहुत कम समय बचा है, you know Dalljiet, take to हो रहा है लाइफ का, बहुत सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप है और सब कुछ सोच समझ के, you know कहावत है कि दूध का जला भी छाछ भी पीता है फूक कर। तो कैसे हो रही सारी तैयारियां, कौन हेल्प कर रहा है और कितना समय बचा है, और आपका ड्रीम मैरिज क्या, मतलब you know, अ, सब सोचते हैं कि मेरा ऐसा होगा या वैसा होगा, आपका ड्रीम मैरिज क्या?
मेरा ड्रीम मैरिज है मेरे मम्मी पापा मेरे इस तरफ, उनके मम्मी पापा इस तरफ, मेरा जेरन मेरे गोदी में, मेरे दोनों बच्चे यहाँ, तीनों यहाँ, और
So nice. ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, तीनों बच्चे, यहीं से शुरुआत होती है।
बिल्कुल तीनों बच्चे। अब देखो वो तो सच है, मेरी ज़िंदगी का ये सच है, हम तीनों बच्चे, क्योंकि उनकी छोटी बेटी हमारे साथ नहीं रहती, वो यूएस में है, लेकिन मैं बहुत उम्मीद करती हूँ कि मेरी मुलाकात हो, क्योंकि जेरन की ही उम्र की हैं, तो मैं जब भी जेरन की बात करती हूँ मेरे दिमाग में हमेशा अनिका का आता है चेहरा।
Yeah.
तो मेरी आई थिंक ड्रीम वेडिंग ना किसी जयपुर के किसी बहुत बड़े पैलेस में है, ना ही आ, कोई बहुत बड़ी पार्टी में है, ना ही सेट बना के है।
Paris.
आ, मेरे ख्याल से ट्रेडिशन में ज़रूर है। मुझे वो रिचुअल बच्चों को दिखाना है, क्योंकि कहीं ना कहीं आजकल के बच्चों को यही लगेगा कि यार मम्मी पापा अंदर गए, कहीं तो कोर्ट में गए, कुछ तो साइन करके आ गए। तो वो मम्मी पापा या एक रिलेशनशिप को सीरियसली लेने के लिए हमारे आ, हर हर रिलीजन में, हमारे रिलीजन में नहीं, चाहे वो चर्च में हो, चाहे जब परिवार साथ में मिलते हैं, जब कुछ रिचुअल्स होते हैं, तो उस प्रथा को या उस चीज़ को थोड़ा सीरियसली लिया जाता है, उसके मायने बदल जाते हैं, तो वो बच्चों के लिए करना बहुत ज़रूरी है, you know.
Yeah. तो ये दो तरह का हो चुकी है, आप पंजाबी फैमिली से हैं और उधर, तो कैसे दोनों रिचुअल्स होंगे, यू नो चर्च में भी हो सकता है या फिर कैसे होगा?
नहीं नहीं, गुजराती हैं वो। आ, वैसे तो क्योंकि लड़की की तरफ से ही होती है शादी, तो हम गुरुद्वारे में करेंगे। और बहुत ही, और गुरुद्वारे में देखो सादगी से ही होती है शादी, क्योंकि आई थिंक ये डेफिनेटली एक वो है, uh, सुबह की शादी होती है, पंद्रह बीस मिनट में तो निपट जाती है शादी लिटरली, तो बड़ी सादगी से होती है।
या या या।
And that is what I wanted and that is what I am I am really happy कि वैसे ही हम लोग कर रहे हैं। तो कुछ लोग हैं जो आएंगे, मत्था टेकेंगे, और लावे होते हैं हमारे, लावे होंगे और बस शादी हो गई।